अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भी चाइनीज़ समोसा की रेसिपी जो बहुत टेस्टी और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। आप एक बार ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई करना। इसको बनाना भी बेहद आसान है। मैंने किस तरीके से समोसे की फिलिंग को बनाया है और किस तरीके से फ़ोल्ड किया है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तब आपको समझ में आएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। मैंने 250 ग्राम चिकन लिया था, फिर इसको, इसके अंदर पानी डालकर और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर यानी ब्लैक पेपर पाउडर डालकर 10 मिनट के लिए एकदम अच्छे से बॉईल कर लिया था और इस तरीके से चिकन श्रेड हमारा बनकर तैयार है। इससे हम समोसे की स्टफिंग बनाएंगे और ये मैंने तीन कप पत्ता गोभी लिया हुआ है यानी कैबेज और दो कप कैप्सिकम इस तरीके से कटा हुआ बारीक आप देख सकते हो। इस तरीके से कट कर लेना है। एक बड़ी प्याज इस तरीके से लंबी स्लाइस में कट की हुई, बारीक कट किया हुआ एक कप गाजर, सात से आठ बारीक कटा हुआ लहसुन। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। पैन में तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए इसके अंदर सबसे पहले हम लहसुन डालेंगे। लहसुन को अच्छा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा भून जाए इस तरीके से। इसे बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस इस तरीके का चाहिए हमें। इसके अंदर अब हम डालेंगे प्याज। प्याज को भी हल्की सी सॉफ्ट कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई कर लेना है। अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब इसके अंदर हम कैरेट डालेंगे यानी गाजर। मिक्स करेंगे अच्छे से। गाजर को भी सॉफ्ट कर लेना है, ये देखिए इस तरीके से। अब इसके अंदर हम पत्ता गोभी और शिमला मिर्च डालेंगे बारीक कट की हुई। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर ली। अब इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए रख देना है ताकि सब्जियाँ हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, बस हल्की सी सॉफ्ट कर देना है। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो सब्जियाँ पहले एकदम भरी हुई थी, लेकिन ढक कर रखने से थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है।
अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हमने जो चिकन श्रेड बनाकर रखा हुआ था वो डालेंगे। बहुत टेस्टी बनता है ये चाइनीज़ समोसा, आप एक बार ज़रूर से बनाना। आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा, बड़े हो या बच्चे सबको ही पसंद आएगा। और किस तरीके से स्टोर करना है मैं वो भी आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। आप देख सकते हो मैंने चिकन को डाल दी हूँ, वो भी एकदम अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। और अब इसके अंदर कुछ मसाले जाएंगे। तो सबसे पहले लाल मिर्च पाउडर कुटी हुई आधी चम्मच, आधी चम्मच डालेंगे काली मिर्च, आधी चम्मच नमक डालेंगे, क्योंकि हम आगे सॉस का इस्तेमाल करने वाले हैं तो उसके अंदर नमक होता है, इसीलिए नमक हम अभी थोड़ा कम डालेंगे। दो चम्मच विनेगर डालेंगे, दो छोटी चम्मच डार्क सोया सॉस डालेंगे, दो चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे, इससे एकदम चटपटा फ्लेवर आएगा। अब इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई रखना है ताकि सब्जियां गले नहीं। आप देख सकते हो मैंने तीन से चार मिनट एकदम अच्छे से मिक्स की। अब इसके अंदर लास्ट में ऊपर से टोमेटो केचप डालेंगे। इसके अंदर मैं तीन बड़े चम्मच टोमेटो केचप डालूंगी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपको ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप थोड़ा कम डालिएगा। अब इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ऐसा लगे कि सॉस थोड़ा कम है तो आप थोड़ा और अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। मिक्स करेंगे इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से। एक से दो मिनट मैंने और भून ली थी। बस अब इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। चलिए समोसा बनाना शुरू करते हैं। ये पट्टी घर की बनी हुई है, आप चाहो तो रेडीमेड पट्टी का यूज़ कर सकते हो, इसलिए मैंने इसको थोड़ा पतले साइज़ में कट किया है। अब इसके अंदर जो हमने स्टफिंग बनाकर रखी थी उसे हम डालेंगे। समोसे को कई तरीके से फ़ोल्ड किया जाता है, लेकिन मैं इस तरीके से फ़ोल्ड करना पसंद करती हूँ। आपको जैसे भी समझ में आए आप इस तरीके से फ़ोल्ड कर सकते हो। बहुत आसान है इसको फ़ोल्ड करना भी। मैं जिस तरीके से कर रही हूँ आप भी उस तरीके से कर सकते हो। लास्ट वाले हिस्से को हमें चिपकाना है तो मैंने दो चम्मच मैदा लिया था और थोड़ा सा पानी डालकर इसका गाढ़ा घोल तैयार कर लिया था। ये देखिए गाढ़ा घोल बनकर तैयार है। इसको हम लास्ट में समोसे की पट्टी पर लगाएंगे ताकि एकदम अच्छे से चिपक जाए और फ्राई करते वक्त खुले ना। बस इस तरीके से करना है। इसको फोल्ड कर देना है।
ये देखिए समोसा बनकर तैयार है। बहुत आसान है ना इसको बनाना, आप देख सकते हो। मैं आपको दूसरा भी दिखाती हूँ। आप देख सकते हो मैंने जिस तरीके से पहले की थी, बस इसी तरीके से दूसरा समोसा भी फोल्ड करना है। बहुत आसान है इसको बनाना। मैंने इस तरीके से सारे समोसे बनाकर तैयार कर ली हूँ। आप इस स्टेप पर आप इसे फ्रीज़ भी कर सकते हो, किसी भी एयर टाइट डब्बे में इसको रखकर फ्रीज़र में इसे बंद करके 10 से 15 दिन आराम से यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से मैंने सारे समोसे बनाकर तैयार कर ली हूँ। चलिए आप फ्राई करते हैं। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। जैसे ही तेल गरम हो जाए इसके अंदर हम समोसा डालेंगे। एक एक करके हमें समोसा डालना है और अच्छे से पलटकर गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करना है। अब इसको पलट लेंगे और इसे एकदम अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर आया है समोसे का। बहुत खस्ता समोसा बने हैं हमारे। इस तरीके से सारे समोसे को फ्राई कर लेना है। मज़ेदार हमारे चाइनीज़ समोसे बनकर तैयार हैं। एक बार ज़रूर से ट्राई करना आप और मुझे भी बताना आपको कैसी लगी ये रेसिपी। अगर ये आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।